हेलो दोस्तों, जब कभी भी हम गाजर खरीदते हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ दो ही चीज़ें आती हैं, या तो गाजर का हलवा या तो गाजर की सब्ज़ी। अगर आप भी गाजर का हलवा और सब्ज़ी खाकर बोर हो चुके हैं तो चलिए आज ट्राई करते हैं मेरे साथ gajar ki barfi बनाना। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बिना कंडेंस मिल्क, बिना चाशनी, बिना मावा के ये घर पर आसानी से बनाई जा सकती है। और वैसे भी गाजर तो आजकल बहुत सस्ती हो गई है। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। Gajar ki barfi बनाने के लिए मैंने करीब एक किलो गाजर ली है। इसे मैंने छील लिया था और देखिए मैंने इसे ग्रेट भी कर लिया है। आप चाहें तो ना मिक्सी में भी इसे ग्रेट कर सकते हैं। थोड़ा मिक्सी घुमाइए, बंद कर दीजिए, फिर घुमाइए, बंद कर दीजिए, उसे थोड़ा दरदरा बना लीजिए। अब ली है मैंने एक कढ़ाई। मेजरमेंट के लिए मैंने ये ग्लास ले लिया है छोटे वाला, ये बिल्कुल एक कप के साइज़ का है। इसमें मैंने ली है एक ग्लास करीब सूजी, इसे मैंने इसमें डाल दिया है। गैस की फ्लेम बिल्कुल हमने मीडियम रखनी है और इसे मीडियम फ्लेम पे ही दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही ड्राई रोस्ट करना है। इसमें कोई ऑयल या घी यूज़ नहीं करना फ़िलहाल। आप चाहें तो इस सूजी का मिक्सर में पाउडर बना सकते हैं, इसे और पतला कर सकते हैं। इससे बर्फ़ी का जो टेक्सचर है ना वो और अच्छा आता है और अच्छी बर्फ़ी बनती है। तो चलिए अभी ब्राउन कलर की हो चुकी है तो इसे हम निकाल लेते हैं। इसे ज़्यादा देर और नहीं भूनना है। इसे मैंने अब निकाल लिया है। अब सेम कढ़ाई में मैंने चार से पाँच चम्मच करीब देसी घी लिया है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन देसी घी में ही मिठाइयाँ सबसे ज़्यादा अच्छी बनती हैं। अब ये कद्दूकस की हुई गाजर भी मैंने इसमें डाल दी है। इसे हमने घी में अच्छे से मिला लेना है। पहले पूरे ऊपर नीचे इसको मिला लीजिए अच्छे से, ताकि गाजर और घी अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे ऐसे ही थोड़ी देर भूनना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। गैस का फ्लेम हमने बिल्कुल मीडियम रखा है। अब इसे ना हम थोड़ी देर ऐसे ही ना रख देंगे कवर करके करीबन तीन से चार मिनट के लिए, ताकि अच्छे से इसमें भुन जाए और जो गाजर का पानी होता है ना वो भी सूख जाए। ये देखिए पानी अच्छे से सूख गया है गाजर का भी, इसमें पानी नहीं है, बहुत ही हल्का है। अब इसमें हम उसी सेम ग्लास से एक ग्लास दूध डाल देंगे। ये हल्का गर्म दूध किया था, ठंडा दूध इसमें नहीं डालना वरना ये फट जाएगा। तो इसमें हम हल्का गुनगुना करके दूध डाल देंगे। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। दूध से ना बर्फ़ी में टेस्ट और अच्छा आएगा। ये देखिए ऐसे मिला लिया है सारा। गैस की फ्लेम हमने अभी भी मीडियम रखी है, लो या हाई नहीं की है। इसे फिर से हम कवर कर देंगे दो से तीन मिनट के लिए और मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही पकने देंगे ताकि गाजर सॉफ्ट हो जाएगी और जो दूध है ना एक्स्ट्रा वो भी इसमें सूख जाएगा। दो से तीन मिनट हो गए हैं तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए दूध पूरी तरीके से ना सूख चुका है, क्योंकि हमने इसमें मावा यूज़ नहीं किया है तो दूध से ना इसमें मावे वाला टेस्ट आएगा। अगर आपके पास दूध उबालने के बाद जो ऊपर की मलाई होती है ना मोटी वाली, अगर आपके पास वो है तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। ये सेम गिलास से मैंने ना एक गिलास करीब डाल दी है इसमें चीनी। ये देखिए क्योंकि एक किलो गाजर था ना ये, तो इसमें मैंने चीनी डाली है एक गिलास। अब इसमें डाल दी है सूजी, क्योंकि चीनी भी जो है पानी छोड़ती है ना। अब इसमें सूजी डाल दी है। जब आप चीनी डालेंगे ना तो तभी आप सूजी भी डाल सकते हैं। तो ये अच्छे से ना सूजी चीनी का जो पानी था ना इसमें फूल जाएगी। इसे ढककर रख दिया है मैंने ताकि अच्छे से फूल जाए। ये देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है और चीनी का जो पानी था ना वो भी सूजी ने ऑब्जर्व कर लिया है। ये देखिए सूजी कितनी ज़्यादा फूल गई है। और ये देख रहे हैं सारा पानी भी सूख चुका है, इसके अंदर ना दूध है ना भी पानी है। इसे थोड़ी देर ना हमें लेकिन फिर भी ऐसे ही पकाना पड़ेगा। बर्फ़ी के लिए इसका टेक्सचर ना लगभग तैयार हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे मिल्क पाउडर। ये चार से पाँच चम्मच मैंने मिल्क पाउडर डाल दिया है इसके अंदर। जो बाज़ार में हमें मिलता है ना पैकेट में दस या पंद्रह रुपये का इसका पैकेट आ जाता है, तो ये वही वाला मिल्क पाउडर है। क्योंकि हमने इसमें मावा नहीं डाला है तो इस मिल्क पाउडर से ना इसमें मावा वाला टेस्ट आएगा। अगर आपके पास काजू हैं तो आप मिल्क पाउडर की जगह काजू भी डाल सकते हैं। पच्चीस तीस काजू लीजिए और उसे मिक्सर में अच्छे से पाउडर बना लीजिए और उस पाउडर को ना आप इसमें डाल दीजिए, तो इससे भी मावा वाला टेस्ट आएगा अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो। ये देखिए इसका ना बर्फ़ी का जो टेक्सचर है ना बिल्कुल तैयार हो चुका है उसके लिए ये। लेकिन इसे थोड़ी देर ना हम इसे और पकाएंगे, जब तक ना लगेगा हमें कि पूरी कढ़ाई अच्छे से नहीं छोड़ रहा ना, तब तक हम इसे अच्छे से और थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे पकाते रहेंगे। तो ये अब तैयार हो गया है लगभग। तो इसे अब हम एक प्लेट या थाली में निकाल लेते हैं। अभी मैंने थोड़ा सा हाथों में घी लिया है और इसे थाली पे ना मैं अच्छे से लगा लूँगी, पूरा इसको ग्रीसिंग कर लूँगी ताकि ना बर्फ़ी जब हम काटेंगे तो ये इस पर चिपके ना, इसलिए। तो अगर आपके पास बर्फ़ी डालने के लिए कोई ट्रे वगैरह है जिसमें आप बर्फ़ी सेट कर सकते हैं तो आप उसमें यूज़ करिए। मेरे पास नहीं है तो मैं थाली यूज़ कर रही हूँ। तो इसको ना सब इसमें डाल देते हैं। ये बर्फ़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, एक बार आप भी ना बना के ज़रूर ट्राई करें। इसको अच्छे से स्प्रेड कर देते हैं चारों तरफ, जिस तरह भी आप डालना चाहें, जो भी आप मोटी या पतली बर्फ़ी अगर बनाना चाहें उस तरीके से आप उतना इसे फैला के डाल दीजिए। ये देखिए इसको अच्छे से मैंने डाल दिया है, इसमें सेट हो गई है ये। अब इसमें मैं थोड़ा सा ना गार्निशिंग कर देती हूँ ड्राई फ्रूट से। ये काजू और बादाम है तो थोड़ा सा मैं इससे गार्निशिंग कर रही हूँ। काजू और बादाम से ना बर्फ़ी का टेस्ट और अच्छा आता है और अच्छी लगती है खाने में। ये देखिए अब इसे थोड़ा सा ना ऐसे ही थोड़ा प्रेस कर देती हूँ ताकि ये थोड़ा ना अंदर तक बैठ जाए। ये देखिए इसे अच्छे से प्रेस कर दिया है। अब इसे ना हम करीबन एक से दो घंटे के लिए रख देंगे सेट होने के लिए। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए तो ये अच्छे से जम जाएगी। अब ये पूरी तरह से जम चुकी है तो देखते हैं एक बार चेक कर लेते हैं। बिल्कुल परफेक्ट। आप देख रहे हैं काटने के तरीके से आपको पता लग रहा होगा कि बर्फ़ी अच्छे से सेट हो गई है, पूरी तरीके से जम चुकी है ये। इसमें बिल्कुल भी गीलापन नहीं है जिससे लगे कि बर्फ़ी सही से सेट नहीं हुई है। तो पीसेस आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। मैं इस तरीके से ना इनको थोड़ा लंबी तरीके से जो बर्फ़ी होती है लंबी शेप में काट रही हूँ। आप चाहें तो इसे किसी भी शेप में काटिए, जो भी आपको पसंद हो। एक मैं आपको बर्फ़ी निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए बर्फ़ी बिल्कुल आसानी से निकल गई है और बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो गई है। गाजर की बर्फ़ी है इसलिए बहुत ही सॉफ्ट होती है खाने में। ये देखिए इस बर्फ़ी को आप अपने घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि सर्दियों में ही गाजर आती है। ये देखिए, एक और बर्फ़ी मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, बिना मावा, बिना चाशनी, बिना कंडेंस मिल्क के कितनी ही टेस्टी और अच्छी बर्फ़ी बनी है। ये बहुत ही सॉफ्ट है खाने में, मुंह में जाते ही घुल जाती है। बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी होती है। तो इसे आप बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैं ना आपको एक बर्फ़ी ना तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये कैसी बनी है अंदर से। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी बनी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें एक बार अपने घर पर बनाकर। बनाना बहुत ही आसान है, घर की ही चीज़ों से आसानी से बन जाती है, कोई एक्स्ट्रा खर्चा इसमें नहीं लगता। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। Bye bye.